अंतिम चरन का मद्दान ऐसे में शुरू हो चुका है ओटर अपने घरों से निकल ला है मौसम भी थोड़ा महरवान है अन दिन के अपेच्छा इस समय ओटर लाइन में लगकर अपने बेसवरी से मतों का प्रियोग करने के लिए लाइनों में लगे हैं आईए जानते हैं आप पहली बार ओट करने जा रही हैं यहीं मेरा दूसरा बहुत खुशी है बहुत ज़ादा खुशी है कि हम अपना वोट दे पा रहे हैं जिए मेरा फस्ट टाइम है और वसंदी से हो जाए मैं मैं आप काफी समय वोट कर चुकी होंगी किस तरीके का महौल है कि आपील करना चाहेंगे उपर से और भी महिला हैं उनसे भी बात करते हैं का पहली बार वोट कर रही है या कई वरा हम आठ नौ साल से वोट कर रहे हैं आज का मौसम बहुत अच्छा है इसके पहले बहुत गर्मी थी आज भी गर्मी है बाकि मौसम बढ़ियां है जी जी बहुत काफी देर से लगी हूं लाइन तो आप देख सकते हैं लोग लाइनों में लगे हैं भाई कितने देर से लाइन मे तीन घंटा लगेगा पहुचने में किस तरीके की स्तिती है क्या वे उस्थाए कुछ तो ठीके लग रहा है सब सही है कभी से खड़े अभी या नंबर आएगा तब ना कि अन्य जीलों की तस्वीर भी आपने वोट की समय देखी होगी क्या बनारस की किस तरीके की तस्वीर है लोग निकल लाए घरों से हाँ सब ठीट ठाग लिकर ले आगमी लोग मोसम में बढ़िया आ तो आईए हम आपको दिखाते हैं कि ये पुरा जगे किस तरीके की अपने मतों का प्रियोग देखे आप लोग अपनी मतों का प्रियोग किया आप जड़ा ऐसे दिखा दें हमारे दर्सकों को आप फर्स्ट टाइम ओटर हैं पहली बार ओट कर रही है येस इतनी खुसी हुई बहुत कुसी हुई आप तो काफी समय से ओट कर रही है जी आप देखो लगत रहा है जो इस आप से बीड़ता सुबा सुबा आए विद पील करना चाहेंगी लोग उसे इस समय हम नेशनल इ थोड़ा सा मिजाज बदला हुआ है अंदिन के पेच्छा आज थोड़ी गर्मी कम है कुछ लोग है जो नाराज है क्या दिक्कते हैं चचा अब यही दिक्कते हैं कि ओट कट गया नहीं आया सुबा से मैं परसान हूं दिये लो इधर दोला रही है उधर दोला रही है वहां अब कहां जाए हैं इस समय इस समय जहां आप बटा रहे हैं वो पीछे देख सकते हैं तसवीरे मैं कैमरा मेंसे कहुं दिखा हैं लोग अपने घरों से निकल नहें और निकलकर मदान करने के लिए मदान केंद्रों पे पहुँच रहे हैं और यह कही ना कहीं चुनाओ आयु के लिए ये तस्पीर कहीं न कहीं सुखद होंगी क्योंकि जिस तरीके से लगातार मदाताओं को जागुद्ध करने में सरकार के सासा जिस तरीके से हर कोई की उमीदे थी कि ओडे उसी ओडे च निंहीं से निकल करा रही है, यह माना जाता है मुसलिम भहल छेत्र है और काफी समय से मद्दान के अगर बात करें तो यहां मद्दाताओं की संक्या जादा है और यहां पूरी भीड़ आप देख सकते हैं दिख रही है मैं कैमरामें से कहुँआ पीछे भी दिखाएं कि लाइन किस तरीके की यहां पर दिख रही है इससे अनुमान लगाए जा सकत है कि इन छेत्रों में लोग जागरुक्त हैं ओट करने के लिए और ओट परसिंटेज भी यहां से बढ़ता हुआ दिखेगा जिसकी तस्वीर यहां से निकल कर आ रही है हालाकि गर्मी लोगों पे असर तो डाल लही है लेकिन जिस तरीके की तस्वीर निकल कर आ रही है मद दाता इस छेत्र के जागरुक्त हैं अंतिम चरन का मदान ऐसे में सुरू हो चुका है ओटर अपने घरों से निकल ला है मौसम भी थोड़ा महरवान है अन दिन के अपेच्छा इस समय ओटर लाइन में लगकर अपने बेसवरी से मतों का प्रियोग करने के लिए लाइनों मे जी मेरा फर्स्टाइम है क्या कहना चाहोगे जी कि बहुत अच्छा लग रहा है फर्स टाइम है मेरा और मौसम भी अच्छा है खुश्य जल्दी से हो जाए मैं माप काफी समय ओट कर चुकी होंगी किस तरीके का महौल है कि आपील करना चाहेंगे उसे हैं मैं नहीं आता है सब बोलना और भी महिला हैं उनसे भी बात करते हैं का पहली बार ओट कर रही है या कई नहीं हम आट-णौ साल से वोट कर रहे हैं क्या मौसम आज का मौसम बहुत अच्छा है इसके पहले बहुत गर्मी थी आज भी गर्मी है बाकि मौसम बढ़िया है जी जी बहुत काफी तो आप देख सकते हैं लोग लाइनों में लगे हैं भाई कितने देर से लाइन में लगे हैं अब देखिए कितना से में लगता है अब हैं तीन घंटा लगेगा पहुचने में किस तरीके की स्तिती है क्या वे उस्थाएं कुछ एब तो ठीके लग रहा है सब सही है कभी से खड़े अभी या नंबर आएगा तब नहीं लोगी तस्वीर भी आपने वोट की समय देखी होगी क्या बनारस की किस तरीके की निकल लाएं घरों से हाँ सब ठीटाग लिकर ल अभी तो पीराल देखते हैं आगे क्या होता है लगता है बनारस में ओर्टिंग पर्सिंटेज बढ़ेगा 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 तो आप देख सकते हैं कि मदाता अपने घरों से निकल लाएं लाइन में लगे हुए हैं मैं कैमेरा मेंन से को दिखाएं यह तस्वीरे व परानसी की फिली कोठी साइट की ये तस्बीर है और आप देख सकते हैं कि मद्दाता यहां पर लाइनों में लगे हुए हैं अपने मतों का प्रयोग देखिए मैम आप लोग अपनी मतों का प्रयोग किया आप जड़ा ऐसे दिखा दें हमारे दर्सकों को आप फर्स्टाइम ओटर हैं पहली बार ओट कर रही हैं इतनी खुसी हुई बहुत खुसी हुई आप तो काफी समय से ओट कर रही हैं जी पीडूड दिख रही हैं मद्दान बढ़ेगा इस बार हाँ देखो लगत रहा है जो इसाब से बीड़ता सुबा सुबा आए विदो कर रही है मौसम भी थोड़ा सा मिजाज बदला हुआ है अंदिन के पेच्छा आज थोड़ी गर्मी कम है कुछ लोग है जो नाराज है क्या दिक्कते हैं चचा अब यहीं दिक्कते हैं कि ओट कट गया नहीं आया सुबा से मैं परसान हूं दिये लो इधर दोड़ा रही है से अब जक मिल नहीं रहा हैं अब कहां बन बनातान के लिए मतदान पे पहुंच रहे हैं और ये कहीं ना कहीं चुनाओ के लिए ये तस्बीरे कहीं न कहीं सुखद होंगी क्योंकि जिस तरीके से लगातार मद्दाताओं को जागूरूप करने में सरकार के साथ-साथ जिस तरीके से हर कोई की उमिद है थी कि 8% बढ़े उसी 8% को बढ़ते हुई तस्बीर वारणसी से निकल कारा रही है ये माना जाता है इंबहल छेत्र है और काफी समय से मद्दान के अगर बात करें तो यहां मद्दाताओं की संक्या जादा है और यहां पूरी भीड़ आप देख सकते हैं दिख रही है मैं कैमरामें से को हुआ पीछे भी दिखाएं कि लाइन किस तरीके की यहां पर दिख रही है इससे अनुमा लही है लेकिन जिस तरीके की तस्वीर निकल करा रही है मद्दाता लाइनों में लगे हैं बेसबरी से अपने पलों का इंतिजार कर रहा है उससे यह साथ जाहिर होता है कि मद्दाता इस छेत्र के जाग रुक्त है उत्रप्रदेश के वारान सीस इनिवर्जिस्टेट के ल राई उसर बास्तो